दिल्ली इंसियार के प्रमोग शहर, नौईडा में प्रदूशन के स्तर को कम करने के लिए स्थानिय प्रशाशन लगातार प्रयासरत है इसके लिए नया तरीका भी ढूडा गया है शहर में E-Cycle के इस्तेमाल को बड़ावा देने की कोशिश की जा रही है इसके लिए नौईडा अथारटी जोरो शोरो से इसकी तयारी में लगी हुई है 62 में से 60 E-Cycle स्टेंड बनकर तयार हो चुके हैं एक जुलाई से शहर में E-Cycle चलने लगेगी E-Cycle चलाने और उनके रख रखाव की जिम्मेदारी प्राइविट कमपनी को दी जा रही है साइकिल के किराए और स्टेंड पर लगने वाले विज्यापन से कमपनी की इनकम होगी एब की मदद से साइकिल लॉक और अनलॉक भी होगी नौइडा अथॉरिटी का मकसद शहर में पेट्रोल डीजल के वाहनों के इस्तमाल को कम करना है छोटी दूरी का सफर तै करने के लिए लोगों को E-Cycle के इस्तमाल के लिए प्रेरित किया जाएगा इसी को ध्यान में रखते हुए अथॉरिटी ने साइकिल स्टेंड का निर्माण भी कराया है अगर आप अपने घर से निकलने के बाद सरकारी दफ्तर, मेट्रो स्टेशन, मुख्य बजार और बस स्टेंड जाना चाहते हैं तो आपको हर जगे असानी से इसाइकल मिलेगी अथॉरिटी के अफसरों का कहना है कि इसाइकल की रफतार 25 किलो मीटर प्रती घंटा की होगी बैटरी निकालने के बाद साइकल का वजन 60 किलो ग्राम से जादा नहीं होगा उपभोकता एप के जरिए इसाइकल की सेवा किसी भी वक्त ले सकते हैं लेकिन उसके लिए पहले आपको KYC कराना होगा इसके बाद डॉकिंग स्टेशन से एप की मदद से साइकल को अनलॉक किया जाएगा इतना ही नहीं डॉकिंग स्टेशन पर वापस आने के बाद साइकल अपने आप लॉक भी हो जाएगी इसाइकल की सेवा पूरे हफ़ते सुबह 5 बजे से रात 11 बजे तक मिलेगी